आगामी यूपीटीईटी, सीटीईटी और शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए एक बहुत ही कॉमन बात ये होने वाली है कि इसके जो प्रश्न पूछे जाएंगे इन तीनों ही परीक्षाओं में, तीनों ही परीक्षाओं के जो प्रश्न होंगे वो पिछले यानी कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर होंगे बिल्कुल उसी पैटर्न पर होंगे। यानी कि अगर आप MATHEMATICS में बहुत एफिशिएंट खुद को नहीं पाते हैं, फिर भी अगर आप पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं अगर आप उसको समझ लेते हैं, यहाँ तक कि प्रश्नों को अगर आप रट भी लेते हैं तब भी आप बहुत ही अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यूज़ भले ही चेंज हो जाए लेकिन थीम वही रहने वाली है, पैटर्न बिल्कुल वही रहने वाला है। तो इस वीडियो में हम UPTET 2016 के कुछ प्रश्नों को हल करेंगे जो कि कक्षा एक से पाँच तक के स्तर पर पूछे गए थे MATHEMATICS के लिए, और ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हमने जो लॉन्ग मेथड होता है यानी कि विस्तार में भी आपको समझाएंगे और कुछ आपको ट्रिक्स भी बताने वाले हैं ताकि आप ऐसे प्रश्नों को तेज़ी से हल कर सकें और बेहद कम समय में आप अधिक प्रश्नों को हल कर सकें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बात और भी मैं आपको बता दूं कि जो मैथमेटिक टीचिंग के प्रश्न होंगे उनके प्रश्नों का प्रारूप क्या होगा, इसकी भी एक झलक आपको देखने को इस वीडियो में मिलेगी। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। और यहाँ पर देखिए जो पहला प्रश्न होगा, ये एक किताब का नाम है गणित सार संग्रह। गणित सार संग्रह, इस किताब के लेखक कौन है ये पूछा गया था प्रश्न में, और इसका जवाब क्या था, महावीराचार्य। देखिए महावीराचार्य के बारे में इतिहास काफ़ी हद तक मौन है और ये भी माना जाता है कि उनके बारे में कोई भी जानकारी बिल्कुल ऑथेंटिक रूप से नहीं मिलती है। हालांकि उनकी जो किताबें हैं वो मिल जाती हैं। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनमें गणित सार, ज्योतिष पटल और सतत्रिशक यानी कि चार किताबें मुख्य हैं। गणित सार संग्रह हो गई, गणित सार हो गई और ज्योतिष पटल के साथ साथ सतत्रिशक, ये चार किताबें मुख्य रूप से आप याद रखिएगा जो कि महावीराचार्य के द्वारा लिखी गई हैं। ये जैन धर्म को मानने वाले व्यक्ति थे और इनका जो जन्मवर्ष माना जाता है वो माना जाता है नौवीं सदी में, ठीक है, और निवासी माने जाते हैं ये गुलबर्ग के। हालांकि इनके बारे में बहुत ऑथेंटिक रूप से कोई भी जानकारी हमें इतिहास की किताबों में नहीं मिलती है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए एक स्टेटमेंट दिया गया है और इस स्टेटमेंट को पूछा गया था कि यह किसका कथन है। कथन था कि शिक्षक शिक्षण उपकरणों के माध्यम से शिक्षण को अस्थायी और रोचक बना देते हैं। यहाँ पर जो शिक्षण उपकरण होते हैं इसमें आप जान सकते हैं ग्लोब होता है, श्रव्य और दृश्य सामग्री होती है। श्रव्य का अर्थ होता है कि ऐसी सामग्री जो बच्चे सुन सकते हैं, और दृश्य का अर्थ होता है जैसे टीवी वगैरह होता है, तो इसमें बच्चे क्या करते हैं, देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। अब शिक्षण के बारे में एक बात आप जो अवश्य जानते होंगे कि जितनी अधिक इंद्रियों की संलिप्तता रहती है, जैसे मान लीजिए क्लास चल रही है तो उसमें अगर देखने को और सुनने को दोनों को ही, मतलब दोनों ही चीज़ें यहाँ पे पूरी हो रही हैं तो शिक्षण काफ़ी हद तक ज़्यादा रुचिकर बन जाता है। तो यहाँ पर जो शिक्षक होते हैं वो शिक्षण उपकरणों के माध्यम से शिक्षण को अस्थायी और रोचक बना देते हैं। ये कथन था मेकन तथा रॉबर्ट्स का। तो इसको आप याद रखिएगा क्योंकि यह प्रश्न पूछा गया था और ऐसे कथन पूछे जा सकते हैं, ठीक है।
देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि गणित शिक्षण की स्वयं सिद्ध विधि में से कौन सी विधि शामिल नहीं है? यह प्रश्न भी पूछा गया था यूपीटीटी 2016 में। और यहाँ पे जो चार विकल्प हैं उसमें यूक्लिड विधि है, गैर यूक्लिड विधि है, आनुवंशिक विधि है और औपचारिक स्वयं सिद्ध विधि है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन सी है ये आपका आंसर हो जाएगा। आनुवंशिक विधि जो है ये स्वयं सिद्ध विधि नहीं मानी जाती है। फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और देखते हैं विभाजनी का प्रयोग किया जाता है। अब विभाजनी जिसको आप इंग्लिश में क्या कहते हैं, डिवाइडर। तो यहाँ पे आप देखते होंगे कि एक ऐसी संरचना होती है, ठीक है, जिसमें दो सुइयां लगी रहती हैं। खैर यार इसको आप समझ लेना, ठीक है। तो इसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? इसको रेखाखंड की लंबाई मापने के लिए इसका प्रयोग जो होता है वो किया जाता है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? Option D. चलिए आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ पर कुछ प्रश्न आपको हल करने हैं। प्रश्न है कि पहले संख्या 350 को 20% बढ़ाकर पुनः 20% कम कर दिया गया, अंततः वृद्धि या कमी का प्रतिशत क्या होगा? अब एक बात आप अपने जहन में बैठा लीजिए कि अगर कोई भी संख्या है उसको एक फिक्स परसेंट तक बढ़ाया जाता है और फिर सेम प्रतिशत तक घटाया जाता है तो हमेशा जो होती है वो जो उसका मूल मान होता है उसमें कमी हो जाती है। ये बात आप हमेशा याद रखिएगा। मान लीजिए कोई संख्या है, अगर उसको 40% बढ़ाकर फिर 40% घटाया जाता है तो कभी भी उसका वास्तविक वैल्यू मतलब कि जो होगा वो हमेशा कम हो जाता है। तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। अब ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए एक शॉर्ट ट्रिक होती है, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो दी गई संख्या है उसको आप पहले लिखेंगे और पहले ब्रैकेट में जितने प्रतिशत बढ़ाया गया है उसको 100 में आप ऐड कर देंगे। यानी कि यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं तो 20% बढ़ाई गई, मतलब संख्या जो है पहले बढ़ाई जाती है और फिर 20% जो होती है वो घटाई जाती है। तो पहले ब्रैकेट में आप लिखेंगे 100 प्लस 100 धन 20 बटा 100 और फिर 20% घटाया गया तो यहाँ पे 100 माइनस बीस बटा सौ। तो ये यहाँ पे फार्मूला आप याद रखिएगा। और जब आप इसको हल करेंगे तो वैल्यू कितनी आती है, 336। अब क्योंकि आपका जो मूल मान है वो कितना था, वो 350 था और इसके बाद आपका जो मान हो रहा है वो 336 हो रहा है, यानी कि मान में कमी आ गई। तो मैंने पहले ही आपको कहा था कि अगर कोई भी संख्या होगी उसको जितने प्रतिशत बढ़ाया जाता है अगर उतने ही प्रतिशत घटाया भी जाएगा तो उसके मान में सदैव कमी होती है। तो यहाँ पर जो 350 में से 336 आप घटाएंगे तो मान में कमी कितनी आ रही है, 14 की। और इसको आप जब प्रतिशत कमी में बदलेंगे तो यहाँ पे 14 ये कितना है, ये कम हुआ मान है बटा जो मूल मान है 350 गुणे सौ। और जब आप इसको हल करेंगे तो वैल्यू आपको मिलेगी 4%। और थोड़ा डिटेल में इसको देख लेते हैं। ये तो हो गई आपकी शॉर्ट ट्रिक। तो यहाँ पे देखते हैं, देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि पहले 350 का 20% बढ़ाया जाता है, यानी कि 350 का 20% कितना होगा ये आपको निकालना होगा। तो क्या होता है 70, यानी कि जो मूल मान होगा, नया मूल्य जो होगा वो क्या होगा, 350 में 70 बढ़ जाएगा, 420 हो जाएगा।
अब फिर उतने ही प्रतिशत यानी कि 20 प्रतिशत घटाया जाता है, तो जो घटेगा वो किसमें से घटेगा, वो 420 में से घटेगा। संख्या यहाँ पे बड़ी हो रही है तो 420 का जो 20 प्रतिशत है जब आप उसको निकालेंगे तो वैल्यू आपको मिलती है 84, यानी कि 420 में से कितना घटेगा, चौरासी, 84 घटेगा और आपको नया मान क्या प्राप्त होता है, 336, जो कि जो मूल मान दिया गया था 350 उससे 14 कम है और इसको जब आप प्रतिशत में निकालेंगे तो ये आता है 4 प्रतिशत। तो याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अब यहाँ पे एक न्यूमेरिकल देखते हैं। एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से 4 मीटर अधिक है का अर्ध परिमाप 36 मीटर है, तो बाग की लंबाई वाली भुजा क्या होगी। अब देखिए, मैं सबसे पहले आपको बता दूं परिमाप क्या होता है। ये मान लीजिए आपका जो है खेत हो गया, तो इसकी चारों भुजाओं की लंबाई, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो लंबाई है आमने सामने की ये बराबर होती है, चौड़ाई भी आपकी बराबर होती है। यानी कि अगर आपको परिमाप निकालना है तो आप लंबाई धन चौड़ाई करेंगे और दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे दो लंबाई है और दो चौड़ाई है, ठीक है। अर्ध परिमाप का अर्थ क्या होता है? अर्ध परिमाप का अर्थ होता है कि एक लंबाई और एक चौड़ाई की वैल्यू आपको ज्ञात करनी है, that is 36 metre. तो यहाँ पे जो आयताकार जो बाग है उसकी चौड़ाई को अगर हम यल मीटर मान लें तो प्रश्न कहता है कि लंबाई 4 मीटर अधिक है, तो लंबाई क्या हो जाएगी, यल प्लस फोर मीटर, ठीक है। चौड़ाई कितनी हो गई, यल हो गई, तो लंबाई कितनी हो गई, यल प्लस चार। अब यहाँ पे जो परिमाप है यानी कि एक लंबाई और एक चौड़ाई को आपको मापना है। अगर पूर्ण परिमाप होता यानी केवल परिमाप लिखा गया था तो यहाँ पे आप ब्रैकेट में बंद करके इसको आप टू से मल्टीप्लाई कर देते, लेकिन यहाँ पे वैल्यू क्या है, केवल अर्ध परिमाप की है, तो केवल एक लंबाई और एक चौड़ाई को आप मापेंगे। और यहाँ पे एक लंबाई क्या हो रही है, आप देख पा रहे हैं, एक लंबाई यल है, दूसरी लंबाई यल प्लस फोर है। तो जब आप इसको ऐड करेंगे तो, तो टू यल प्लस फोर हो जाएगा और ये वैल्यू अर्ध परिमाप आपको पहले से दिया गया है, उसकी वैल्यू क्या है, छत्तीस, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप टू एल निकालेंगे तो छत्तीस में से चार को माइनस कर देंगे, क्योंकि चार यहाँ पे प्लस था और जब ये बराबर के मतलब कि दाहिनी ओर जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा। तो ये क्या हो गई मूल value two L equal to thirty two, ठीक है। यानी कि जब आप वेल की वैल्यू निकालेंगे तो बत्तीस में आप दो से भाग देंगे और ये आपका हो जाएगा सोलह मीटर। तो सोलह मीटर तो आपकी चौड़ाई हो गई, तो लंबाई क्योंकि चौड़ाई से चार मीटर अधिक है तो लंबाई हो जाएगी सोलह धन चार बराबर बीस मीटर। तो ये देख रहे हैं आप कितनी आसानी से आपने ऐसे प्रश्नों को हल कर लिया। तो थोड़ा सा बस आपका कंसेप्ट अगर क्लियर रहेगा तो आप ऐसे प्रश्नों को हल कर सकते हैं। और जो लोग मैथ से काफ़ी समय तक दूर रहे हैं तो वो लोग शुरू शुरू में उनको मैथ और कठिन लग रही होगी, लेकिन एक पॉइंट ऐसा आएगा जब मैथ आपको बहुत ही आसान लगने लगेगी, बशर्ते कि आप मतलब प्रैक्टिस करते रहें, ठीक है। देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको आप याद कर लीजिए। प्रश्न है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है।
सबसे छोटी अभाज्य संख्या। अब यहाँ पर एक बात मैं आपको और बता देता हूँ, एक, एक जो है वो ना तो अभाज्य संख्या है और ना ही वो मतलब जिसको आप कहते हैं प्राइम नंबर, प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है, ना ही भाज्य है और ना ही अभाज्य है। तो इसके बारे में आप ये जान लीजिएगा, एक की ये प्रकृति होती है। अब यहाँ पे देखिए सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, तो वो आपकी दो होगी, क्योंकि दो सबसे छोटी। अच्छा एक बात और याद रखिएगा कि दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है अभाज्य यानी कि प्राइम नंबर है जो कि सम है, ठीक है। तो यहाँ पे कंडीशन फॉलो होती है, यानी कि जो दो है वो एक से डिवाइड होती है और दो से डिवाइड होती है और किसी तीसरी संख्या से डिवाइड नहीं होती है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा दो। याद रखिएगा इसको कि दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या प्राइम नंबर है, इसको रूढ़ संख्या भी कहते हैं। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात और मैं आपको बता रहा हूँ, वो ये है कि पाई एक इरेशनल नंबर माना जाता है। इरेशनल नंबर, तो देखिए रेशनल नंबर वो नंबर होते हैं जिनको आप फ्रैक्शन के रूप में लिख सकते हैं, और इरेशनल नंबर उस नंबर को माना जाता है जिसको आप फ्रैक्शन के रूप में नहीं लिख सकते हैं। तो पाई की वैल्यू तो आपको पता ही होगी बाईस बटा सात होती है, लेकिन जब आप इसको जो है मतलब बदलते हैं तो three point one four one seven two eight two nine infinite तक ये चलता चला जाता है। और इसको जो है एक प्रॉपर फ्रैक्शन में बदलना काफ़ी मुश्किल होता है, इसीलिए पाई को एक इरेशनल नंबर माना जाता है। तो फ्रेंड्स हमारी कोशिश ये रहेगी कि आप चलते चलते भी इस लेक्चर को सुन सकें और लेक्चर को समझ सकें, इसलिए पैटर्न जो है वो बहुत ही छोटा और बहुत ही सरल रखा गया है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में इसे शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन रखें। बाकी के प्रश्नों के साथ मिलेंगे हम आपसे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।